सारे लोग होंगे जो अलाहाबाद यूनिवसिटी के बी ए लेलबी का कड़फ का इंपजार कर रहा हैं याद रखिएगा यह 2024 का कड़फ अपने आप में बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है आप लॉग इन करके जाकर के अपना सेलेक्शन अपना लिस्ट देख सकते हो म लेकिन जो सबसे जरूरी चीज मैं आपको दिखाने वाला हूं सभी बच्चों का कैटेग्री वाइज कटव कितने मार्च प्याया ध्यान से देखिएगा यह जो ऑफिसियल डॉकिमेंट है मैं अपने से बात नहीं करता हूं खुब से मैं अपना कोई क्याकूलेशन नहीं देखाता हूं ऑफिसियल हमेशा बात करता हूं ऑथेंटिक बात करता हूं कोई फर्गी वाना नहीं तो सबसी ज्यादा जो है जरूरी क्या है कैटेग्री अन्डिजर्व में 581 से सुरू हुआ है आपको जान करके यह चर्य होगा कि आपका जो फर्स्ट बच्चे का आया है वो है 506 पे मोहित राज गुपता ठीक है यह चीज आप समझ लो पहली बाद कि 506 कटफ क्या होता है बेसिक सबसे डाउन वाला नमबर दो तीन लिस्ट आएंगे इसका बीएल भी भले है लेकिन दो तीन लिस्ट आएगा टेंशन ना लोगा अब बात कर लेते हैं ब चीज आगे बढ़ते हैं अगर हम लोग देखें सिडूल कास्ट के अगर बच्चों की तो 491 सबसे हाइस्ट वाले का आया है फर्स्ट लिस्ट में और जो नीचे आप बढ़ोगे आप देखो कि यहां नेम आप अप्लिकेंट सिडूल कास्ट में आसुतोस रावत राम परस 422 में इनका माक्स है आगे बढ़ते हैं अगर हम लोग अगला देखें सिडूल ट्राइब के बच्चों की तो उनके कटफ में 364 पे सुराबू किशू परताब चंद्र किशू 364 नमबर पर उनका आ गया है तो आप एक गैप देखो यहां पर मैं आपको दिखाता हूँ 364 से 332 लास्ट वाले बच्चे का गैप 32 नमबर का टोटल गैप है मतलब पहला स्टूडेंट 364 आया फिर आखरी जो स्टूडेंट आया प्रतिभा विश्नू औराओ इनका 332 है अब यहां ध्यान दीजिए जो जनरल का फर्स्ट कटफ है उसका फर्स्ट कटफ है 581 और ST का जो फर्स्ट बच्चे का कटफ है वो 364 है जनरल का जो सबसे हाइस्ट कटफ है मतलब सबसे लोएस्ट सबसे लोएस्ट अगर हम लोग बात करें जनरल कैटेगरी में तो 506 है लेकिन ST का सबसे लोएस्ट कटफ 303 32 है मैं कहने यह चाहता हूं कि लगबद दो ढाईसा नमर का गैप आपको दिख रहा है और यह अच्छा कासा गैप है आपको क्या करना है आप कौन सी केटेगरी से हो कौन से स्टेट से बिलाउं कर रहा हो हमें जरूर बताओ ताकि आने वाले टाइम में आपको बी ए रेलबी की सारी तयारी चुकि 2025 वाले बच्चों का नया बैच का एक्जाम हो आपके लिए सबसे जरूरी क्या है आपको तयार रहना तयारी बढ़िया से करना तो कट अब देखो पीवाई क्यू देखो और आप अपनी तयारी स्टार्ट करतो तो थाइंक यू सो मच बाई फर नौल